Vyas Academy Barabanki में आप सबका स्वागत है। मैं शिवम सोनी मैथ्स की कॉन्टिन्यूअस सक्सेसिव Fraction की सीरीज़ में आपके साथ एक बार फिर से जुड़ रहा हूँ। बच्चों, आज हम लोग टाइप टू के बारे में बात करेंगे। टाइप वन आपने सॉल्व किया था, टाइप टू में क्या है चेंजेस, क्या डिफरेंसेस हैं, उनको आप समझिए, फिर ऐसे क्वेश्चंस को करके देखें। ठीक है, देखिए पहला क्वेश्चन आपके लिए मैं दे रहा हूँ जिसमें टाइप वन और टाइप टू दोनों के बारे में मैं डिस्क्राइब कर रहा हूँ। पहले तो आप डिफरेंस इसमें ढूंढिए कि टाइप वन और टाइप टू में क्या है। ठीक है, तो आप अगर नोटिस करो बच्चों तो इसमें जो सक्सेसिव एडिशन है वो फर्स्ट स्टेप से स्टार्ट होता है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है। ठीक है, लेकिन टाइप टू क्या कहता है कि उसमें जो फर्स्ट स्टेप है वो यहाँ पे गायब है। ठीक है, फर्स्ट टाइप में आप कॉन्टिन्यूअस सक्सेसिव एडिशन को जैसे सॉल्व करते थे वो प्रोसेस सेम वैसे ही सॉल्व करेंगे, बट इसमें थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। चेंज क्यों? क्योंकि क्वेश्चन चेंज है, फर्स्ट स्टेप में एडिशन ही नहीं है। तो चलिए पहले टाइप वन का सॉल्व करके देखते हैं कैसे करते थे बच्चों। सबसे पहले हम क्या करते थे, सबसे नीचे बिलो वाला नंबर जो था उसको हम ऐड करने के लिए यूज करते थे। तो जो सबसे लास्ट का Fraction है टू अपॉन फाइव, उसको आप हॉरिजॉन्टली प्लेस कर लीजिए, टू अपॉन फाइव को टू और फाइव। ठीक है, आपने चेक किया कि एडिशन कितनी बार है, तो आपने देखा एडिशन कितनी बार है बच्चों, तीन बार है। तीन बार है तो तीन बार, तीन बार ऐड, ऐड, ऐड करने, तीन बार ऐड करने पर आपके पास क्या होगे, तीन स्थान चाहिए जहां पर, जहां पर ऐड करके लिखना है। ठीक है, अगर आपको ऐड करके लिखना है तो स्पेस तो चाहिए होगा, इसलिए पहले से मैंने तीन स्पेस बना दिए। करना क्या था बच्चों टाइप वन में कि जो सेकंड नंबर है उसको आपको फर्स्ट में ऐड कर देना। तो जब आप फाइव में टू को ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, सेवन, वो फर्स्ट प्लेस पे आप प्लेस कर दीजिएगा। यही चीज बार बार आपको प्लेस करना है। ठीक है, तो आप सेवन को फाइव में ऐड करिए कॉन्टिन्यूअस तरीके से, सेवन फाइव कितना हो जाएगा बच्चों, ट्वेल्व हो जाएगा। अगेन ट्वेल्व को सेवन में ऐड करिए कितना हो जाएगा, नाइनटीन। हेंस द आंसर आप कैसे लिखते थे, जो लास्ट नंबर होता था वो न्यूमरेटर होता था और जो सेकंड लास्ट नंबर होता है उसे डिनोमिनेटर। पक्का? तो उन्नीस बटे बारह हमारा ये फर्स्ट टाइप का क्वेश्चन है। बच्चों जब टाइप टू में आएंगे तो टाइप टू में जो ये वाला सेक्शन, इतना सेक्शन आप देखो जो नीचे वन अपॉन में लिखा है, ये बिल्कुल टाइप वन से मैच करता है, बिल्कुल वैसे ही है क्योंकि यहाँ से वन स्टार्ट होता है। इट मीन्स हम इसको टाइप वन से सॉल्व कर सकते हैं। तो टाइप वन से अगर हम इतने को सॉल्व करें तो हम बच्चों क्या करेंगे, पहले वही फॉर्म टू अपॉन फाइव को लिखेंगे, तो टू अपॉन फाइव को टू एंड फाइव लिख देंगे। ठीक है, आप देखो यहाँ पे वन कितनी बार लिखा हुआ है एडिशन के लिए, तो आपको दिखेगा वन यहाँ पे टू बार एडिशन के लिए लिखा है, तो हम दो बार ऐड कर लेंगे। तो बच्चों अब ऐड करेंगे तो क्या होगा, फाइव में टू ऐड करेंगे आ जाएगा सेवन, और सेवन में फाइव को ऐड करेंगे कितना आ जाएगा, ट्वेल्व। तो बच्चों आप नोटिस करो कि जो हमने ऐड किया वो है कौन सा पार्ट, वो इतना पार्ट है। दैट मीन्स ये जो आंसर हमारा बनेगा ये वन अपॉन में आ जाएगा। आप इसको कैसे लिखते थे, ट्वेल्व अपॉन सेवन, राइट।
अब बताओ बच्चों कि अपॉन के अपॉन में यानी डिवाइड में आप देखो फ्रैक्शन में अगर डिनोमिनेटर में भी फ्रैक्शन होता है तो ये सेवन कहाँ चला जाता है, ऊपर चला जाता है, और सेवन वन से मल्टीप्लाई होकर ये बन जाएगा सेवन अपॉन ट्वेल्व। यानी आपको हर स्टेप में वन अपॉन में ये चीज करनी पड़ेगी। अब बच्चों अगर वन अपॉन में बार बार ये चीज करेंगे तो हमारा फिर वही तो बात हुआ कि सर टाइम और स्पेस की कमी आ रही। तो हम लोग क्या करेंगे, इस चीज को डायरेक्टली यहीं से करते हैं कि जो सेकंड जो लास्ट नंबर होगा और जो सेकंड लास्ट नंबर होगा उसका सिर्फ प्लेस चेंज करना है। सेकंड लास्ट नंबर अभी तक नीचे जा रहा था, यहाँ पर आप देखो सेकंड लास्ट नंबर ये कहाँ जा रहा था, नीचे, लेकिन यहाँ पे कहाँ हो जाएगा, ऊपर, यानी उसको स्विच कर देना है। और जो लास्ट नंबर है उसे आपको क्या कर देना है, डिनोमिनेटर में कर देना है। That means answer seven upon twelve. छोटा सा चेंज है बच्चों, सिर्फ न्यूमरेटर डिनोमिनेटर को आप चेंज कर दोगे तो आपका सेकंड टाइप बिल्कुल सेम टाइप से स्टार्ट हो जाएगा। मुझे ऐसा लग रहा है कि कोई डिफरेंट नहीं है, आप इसे कर सकते हैं। एक क्वेश्चन बच्चों प्रैक्टिस के लिए स्टार्ट करते हैं, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन बच्चों बिल्कुल सेम पैटर्न पे टाइप टू दिया गया है। आप देखो तो डिफरेंसेस पहले आपको पहचान में आनी चाहिए। डिफरेंसेस कैसे पहचान में आएगी भाई, आप उसमें देखो कि क्वेश्चन का जो टाइप है वो चेंज हो रहा है। हाँ देखो फर्स्ट टाइप और सेकंड टाइप में इतना हिस्सा तो फर्स्ट टाइप को शो करता है और बाकी वाला हिस्सा जो है ऊपर का हिस्सा वो सेकंड टाइप को शो करता है। तो हम पहले नीचे वाले हिस्से को फर्स्ट टाइप में सॉल्व करेंगे और आंसर को स्विच करेंगे। बच्चों आप क्वेश्चन को स्क्रीन पे आते ही पॉज कर लिया करिए और उसे सॉल्व करने की कोशिश किया करिए। एक एक क्वेश्चन जब आप सॉल्व करोगे तब आप उसको अच्छे से सीख पाओगे, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले क्वेश्चन नोट कर लेते हैं। वन अपॉन में one plus one upon one plus three by four दिया है, ठीक है। हमें इतने सेक्शन में सबसे पहले स्टार्ट करना है। तो थ्री अपॉन फोर को क्या लिखेंगे हॉरिजॉन्टली, थ्री एंड फोर, ठीक है। एडिशन देखो बच्चों कितनी बार है, तो एडिशन आपको दिख रहा है दो बार है। दो प्लेसेस आपने ऐड करने के लिए रखना है। तो थ्री फोर में ऐड करेंगे कैसे, फोर को थ्री में ऐड करिए आ जाएगा सेवन, और सेवन को फोर में ऐड करिए कितना आ जाएगा इलेवन। बच्चों अभी तक जो हम प्लेसमेंट करते थे उस प्लेसमेंट को सिर्फ चेंज करना है, पहला नंबर ऊपर लिखना है और दूसरा नंबर पीछे, तो आ जाएगा सात बटे ग्यारह, ठीक रहेगा ना। या तो वन अपॉन में ग्यारह बटे सात लिखकर चेंज करो, उसमें टाइम लगेगा, तो इसकी सिर्फ प्लेसिंग चेंज कर देना है, पहला नंबर ऊपर दूसरा नंबर नीचे। समझ में आ गया है, सबने यही करके देखा होगा। चलो बेटा दूसरा क्वेश्चन करो ऐसे ही, ठीक है। आप स्क्रीन को पॉज कर लीजिए और इसको करके क्वेश्चन देखिए, जब आप इसे करेंगे तब आपका रिजल्ट सही आंसर देगा, ठीक है। ट्राई करिए। हाँ चलिए हम लोग भी करते हैं। क्वेश्चन है one upon one plus one upon one plus two by nine, ठीक है। यहाँ पर आप देखो तो टाइप टू में यहाँ पे फर्स्ट नंबर यहाँ पे गायब हो जाता है, ठीक है। तो बच्चों सबसे पहले नीचे वाले टू बाई नाइन की तरफ जाएंगे, टू बाई नाइन को हॉरिजॉन्टली प्लेस करिए टू एंड नाइन, ठीक है। चेक करिए कितनी बार एडिशन है, तो एडिशन बच्चों कितनी बार है, दो बार, दो बार है तो दो नंबर्स को लिखने के लिए प्लेसेस छोड़ दिया। अब क्या करना है, सेकंड नंबर को फर्स्ट में ऐड करना, तो नाइन में टू ऐड करिए बच्चों, नाइन और टू इलेवन।
इलेवन को अगेन नाइन में ऐड करिए, कितना आ जाएगा? ट्वेंटी। तो आपको प्लेसिंग कैसे करनी है, पहले इलेवन लिख लेना है और फिर ट्वेंटी, तो इलेवन अपॉन ट्वेंटी। समझ पा रहे हैं आप? ठीक है, तो ये दो वाला स्टेप था, आप तीन वाले की तरफ चलते हैं। चलो एक क्वेश्चन आपको देते हैं थ्री स्टेप का, ठीक है, इसको सॉल्व करते हैं। बेटा पॉज करके इस क्वेश्चन को आप स्वयं सॉल्व करने की कोशिश करें, ठीक है। हाँ, जिनका मैच नहीं हो वो आंसर्स को देखें, करके देखिए सभी लोग। चलिए क्विक फास्ट, गलती नहीं करें। टाइप वन टाइप टू में बस छोटा सा डिफरेंस आया कि इसमें पहला नंबर सक्सेसिव एडिशन में नहीं दिया है, ठीक है। तो सक्सेसिव एडिशन का हम नीचे से पार्ट वैसे सॉल्व कर लेंगे और वन अपॉन में आंसर्स लिख देंगे। वन अपॉन में आंसर लिखने पर उसको स्विच करना होता है, इसलिए मैंने कहा कि ऑर्डर प्लेसिंग जो है अंश हर का आपको केवल चेंज करना है, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर देखा जाए बच्चों। पहले क्वेश्चन नोट कर लिया, क्वेश्चन में हमें क्या करना है, लास्ट वाले स्टेप की तरफ जाना है। फाइव अपॉन नाइन को आप हॉरिजॉन्टली प्लेस करिए तो फाइव एंड नाइन, ठीक है। कितनी बार एडिशन है बच्चों देखो तो तीन बार एडिशन है, तीन बार ऐड करने के लिए तीन प्लेस छोड़ देते हैं, ठीक है। अब नाइन को फाइव में ऐड करिए, नाइन फाइव कितना हो जाएगा फोर्टीन, फोर्टीन को नाइन में ऐड करिए बच्चों, फोर्टीन नाइन क्या होगा ट्वेंटी थ्री। सक्सेसिव एडिशन का मीनिंग क्या है, बार बार ऐड करते ना जाना, तो आपको बार बार ऐड करते हुए आगे चलना है, ठीक है। और ट्वेंटी थ्री को आप फोर्टीन में ऐड कर दीजिए तो बच्चों कितना आ जाएगा थर्टी सेवन। प्लेसिंग क्या करनी है, ध्यान रखिए, गलती मत करिए। जो लास्ट वाला नंबर है वो डिनोमिनेटर में आएगा, सेकंड लास्ट नंबर है वो क्या आएगा न्यूमरेटर। दैट मीन्स 23 को आपको ऊपर अंश के रूप में लिखना है और सैंतीस को आपको नीचे हर के रूप में। समझ पा रहे हैं बच्चों? ऐसे ही एक क्वेश्चन आप इसी पैटर्न का करके देखें, ठीक है। चलिए मैं अगला क्वेश्चन दे रहा हूं, स्क्रीन को आप पॉज करें और खुद करके देखें। चलिए तैयार हैं आप सब लोग, ले लीजिए अगला क्वेश्चन सेम पैटर्न पे। हाँ बच्चों, तीन का एडिशन ये भी है, केवल डिजिट्स चेंज की गई हैं, एडिशन बिल्कुल वैसा ही है। हम लोग बच्चों बहुत सरल वाले क्वेश्चन सिंपल कर रहे हैं, इस सीरीज में हमें टफ क्वेश्चन की तरफ भी जाना है, बट पहले हम सिंपल से उस मेथड को सीख पा रहे हैं। अच्छे से जब मेथड सीख जाएँगे तो हम इसको करते चले जाएँगे, ठीक रहेगा ना। चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग भी, देखते हैं कितने बच्चों के आंसर्स आ चुके हैं, मिलाइएगा आप सब लोग। देखिए भाई, हाँ क्वेश्चन है हमारा one upon one plus one upon one plus one upon one plus three by five, that means three times इसमें भी एडिशंस है। सबसे पहले बच्चों क्या करते हैं, लास्ट वाले फ्रैक्शन को देखते हैं। तो हमारा लास्ट फ्रैक्शन क्या है, three upon five. Three upon five को क्या करना है, हॉरिजॉन्टली प्लेस करना है। तो पहले क्या लिखेंगे थ्री, और उसके बाद क्या लिख देंगे फाइव, ठीक है। अब हमें देखना है कि कितनी बार हमें ऐड करना है। तो बच्चों एडिशन का देखो कितनी बार है, हमारे पास टोटल थ्री बार। तीन बार ऐड करने के लिए तीन जगह लिखना पड़ेगा, उसके लिए आप प्लेसिंग कर दो। तो हमने तीन प्लेस यहाँ पहले से बना दिए, ठीक। क्या करना है, सेकंड नंबर को फर्स्ट में ऐड करना है। तो सेकंड नंबर आपका फाइव है बच्चों, जब फाइव को थ्री में ऐड करेंगे कितना आएगा एट, तो इसे पहले प्लेस पे प्लेस कर देते हैं एट।
अब यही चीज आपको प्रोसेस बार बार करनी है आगे तरफ सक्सेसिव फॉर्म में। तो 8 को जब आप 5 में ऐड करेंगे तो बच्चों कितना आएगा 13, एंड 13 को 8 में जब ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा 21। प्लेसिंग ध्यान रखिए, पहला नंबर ऊपर, दूसरा नंबर नीचे, तो 13 ऊपर आ जाएगा, 21 नीचे आ जाएगा। समझ पा रहे हैं? क्वेश्चन को थोड़ा सा बड़ा करते हैं, इस बार 3 बार तक का एडिशन था, अब बच्चों थोड़ा और बड़ा करते हैं, 4 बार का एक एडिशन का क्वेश्चन आपके सामने रखता हूं। आप अपने आंसर्स को मैच करें, टाइम को कैलकुलेट करें, देखें जो आप क्वेश्चन करके पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं, इन क्वेश्चन को किया है क्या उसका आंसर आप सही दे पा रहे हैं। अगर इसे ट्रेडिशनल मेथड से हम लोग करते तो कितना टाइम लगता है, आप एक बार कैलकुलेट करके देखो, ठीक है। तो ये मेथड बेचा आपका टाइम भी बचाएगा और गलती होने के चांसेस बिल्कुल नहीं होंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को आपको करने के लिए देते हैं। हाँ भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ गया है, स्क्रीन को पॉज कर ले, क्वेश्चन को नोट करें और इसको करने की कोशिश करें। बिल्कुल सेम पैटर्न, वैसा ही क्वेश्चन, सिर्फ क्वेश्चन की लेंथ बढ़ती चली जा रही। क्वेश्चन कितना भी बड़ा हो आप सिमिलर तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। हाँ, कई बच्चे करने की प्रयास कर रहे होंगे, आप लोग आंसर निकालिए, आइए हम लोग भी करके इसको देखते हैं, ठीक है। सबसे पहले बच्चों क्वेश्चन को नोट कर लेते हैं। क्वेश्चन क्या है, one upon one plus one upon one plus one upon one plus one upon one plus two by seven. एक बार भी भूल जाइए तो भूल जाएंगे कहाँ पे बोल रहे थे, लिखना तो भूल जाएंगे, गलतियां कितनी होती है, ठीक है। सबसे पहले कहाँ पर हमको फोकस करना, लास्ट फ्रैक्शन। बच्चों लास्ट फ्रैक्शन क्या है, टू अपॉन सेवन। इसे हमें क्या करना है, हॉरिजॉन्टल प्लेस करना है, तो टू बाई सेवन को बेटा टू एंड सेवन लिख दिया, ठीक है। आप ये बताओ कितनी बार एडिशन है, सर्च करो तो यहाँ पे टोटल एडिशन चार बार है। अगर चार बार एडिशन है तो चार प्लेसेस चाहिए, हमने चार ब्लैंक छोड़ दिए, ठीक है। प्रोसेस सेम, सेकंड नंबर को फर्स्ट में ऐड करिए, सेवन प्लस टू नाइन, और यही प्रोसेस सक्सेसिव फॉर्म में आगे ऐड करते जाना है। तो बच्चों नाइन को सेवन में ऐड करिए, नाइन सेवन सिक्सटीन, सिक्सटीन को नाइन में ऐड करेंगे वो आ जाएगा कितना ट्वेंटी फाइव, एंड ट्वेंटी फाइव को जब सिक्सटीन में ऐड करेंगे तो फोर्टी वन। आंसर हो जाएगा बच्चों ट्वेंटी फाइव ऊपर लिख देना है, फोर्टी वन नीचे, that is twenty five upon forty one. समझ में आ गया होगा बहुत अच्छे से, कोई भी बच्चा गलती नहीं करेगा, आराम से समझ समझ के क्लासेस करे, ठीक है बच्चों। ऑनलाइन में यही सपोर्ट आपको मिलता है कि जो क्लासेस में आपको नहीं बता पाते हैं, छोटे छोटे क्वेश्चंस होते हैं बट अच्छे क्वेश्चंस होते हैं, और आप वो क्वेश्चंस के लिए क्लास में इतना टाइम नहीं मिलता, बहुत कम बैचेस में टाइम मिल पाता है, इसलिए हम ऐसे क्वेश्चंस को यहाँ सॉल्व कराते हैं कि आप पूरी तरीके से तैयार हो, छोटे क्वेश्चंस भी कर ले जाओ, बड़े क्वेश्चंस भी कर जाओ। अच्छे क्वेश्चंस के लिए तो हम लोग प्रैक्टिस क्लास में करते ही हैं, बट ये क्वेश्चंस भी आप कर सको, ठीक है। अभी इस सीरीज में आगे के और भी पाँच से छह वीडियोस आएंगी, आप इसको करिए। इसकी प्रैक्टिस के लिए मैं कोशिश करूंगा कल आ, मतलब आ, आज या कल में ही आपको बीच में इसकी प्रैक्टिस डाल दूंगा, ठीक है। उसके लिए पहले से नोटिफिकेशन आपके बीच में होगा कब प्रैक्टिस कराना है, आप लोग लाइव सेक्शन में आइएगा, कुछ नए क्वेश्चंस और डाल देंगे, ठीक है। टाइप थ्री का भी कुछ टच करा देंगे जिससे आपको आने अगले क्वेश्चंस को करने में प्रैक्टिस में मजा आए, ठीक है। चलिए एक क्वेश्चन और लास्ट आपके लिए मैं दे रहा हूं, ऐसे ही क्वेश्चन करके देखना, ठीक है बच्चों।
देखते हैं कितनी बार का एडिशन है, तो बच्चों एडिशन है हमारा चार बार का। ठीक है, क्वेश्चंस नोट कर लिया, आप भी नोट कर लीजिए, लिखिए। सबसे पहले थ्री अपॉन इलेवन लिखना है तो थ्री एंड इलेवन को हॉरिजॉन्टली लिखिए। कितनी बार एडिशन है बच्चों, तो देखेंगे चार बार एडिशन है। चार प्लेसिंग कर लीजिए कि इसमें ऐड करके लिखना है। प्रोसेस वैसे ही रिपीट करिए। सेकंड नंबर को फर्स्ट में ऐड करके लिखिए, ग्यारह को तीन में ऐड करेंगे चौदह, फिर बेटा चौदह को ग्यारह में ऐड करेंगे कितना आएगा पच्चीस, फिर पच्चीस को चौदह में ऐड करेंगे बच्चों कितना आएगा उनतालीस, उनतालीस को पच्चीस में ऐड करेंगे बच्चों आएगा कितना चौसठ, तो आंसर हो जाएगा उनतालीस बटे चौसठ। ठीक है, आखिरी प्रश्न जो आपके स्क्रीन पे सबसे बड़ा लिखा हुआ था, इसकी बारी है, ये क्वेश्चन करिए और आप इसका आंसर बताइए। ठीक, हाँ बिल्कुल सेम पैटर्न है, कोई चेंजेस नहीं है। अगर इसे हम रेगुलर तरीके से करेंगे तो बहुत टाइम किल करेगा, ऐसे ही करके देखते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन नोट कर लीजिए, लास्ट स्टेप की तरफ जाइए, फोर अपॉन फाइव को हॉरिजॉन्टली प्लेस करिए, चार बटे पाँच को चार और पाँच। एडिशन देखिए कितनी बार है बच्चों, तो इस बार पाँच का एडिशन है, पाँच प्लेसिंग कर दीजिए, पीछे वाले नंबर को आगे में ऐड करना है, पाँच को चार में ऐड करिए कितना आएगा नौ, नौ को पाँच में ऐड करिए बच्चों कितना आएगा चौदह, चौदह को नौ में ऐड करिए बच्चों कितना आएगा तेईस, तेईस को चौदह में ऐड करिए बच्चों कितना आएगा सैंतीस, सैंतीस को तेईस में ऐड करिए बच्चों कितना आएगा साठ। बच्चों मैं धीमे धीमे इसलिए बताता हूँ कि आप समझ पाओ, जब आप इसको करने लगोगे ना तो स्पीड इतनी ज्यादा तेज होगी कि आप अपना पेन रोक ही नहीं पाओगे, है ना। ठीक है, प्लेसिंग करते हैं आंसर्स का, तो सबसे ऊपर लिखेंगे थर्टी सेवन, नीचे सिक्सटी। ठीक है, इस तरह से ये आपकी जो सेकंड टाइप था, सेकंड टाइप के मैंने क्वेश्चंस को आपको समझाया। इसकी बच्चों हम लोग प्रैक्टिस अच्छे से जम के करेंगे, उसकी अगली वीडियो आने वाली है, नोटिफिकेशन जैस, जैसे ही तैयार होगा आपके बीच में आ जाएगा, इसके लिए आप तैयार रहें। इन क्वेश्चंस को आप दोबारा करके देखो, दोबारा से वीडियो देखो, अगर कोई भी डाउट किसी भी स्टेप में है, कहीं कोई गलती हो रही है तो आप हमसे पूछ सकते हो, कमेंट में आप कमेंट करके बताओ, जो भी चेंजेस करने होगा किया जाएगा। ठीक है, बट लगातार आप प्रैक्टिस करते रहें, अच्छे से अच्छे क्वेश्चंस को हम लेकर आपके बीच में आएंगे। आज के लिए इतना ही, राधे राधे, थैंक यू।